एलियंस और युएफो दो ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमारे इंसानी दिमाग को काफी परभावित करते आए हैं इने एलियंस का हमारे ब्रह्मांड में होना और उनका उनके युएफो पर हमारी प्रित्वी पर आना हमारे साइन्स फिक्षन किताबों का एक मुख्य आधार रहा है दोस्तों कई लोग आज ही दावा करते हैं कि उन्हें एलियंस द्वारा किड्नैप किया गया या फिर उन्होंने एलियंस के युएफो को देखा है ऐसी खबरे हमें एक लंबे समय से सुनते आए हैं लेकिन वहीं बात करें विश्वभर की सरकारों की तो ये एक लंबे समय से ऐसी सभी घटनाओं को छूठा बोलती आई हैं लेकिन कुछी समय पहले अमरीकी सरकार की डिपार्टमेंट ओफ डिफेंस के हेड़ क्वार्टर्स पेंटगन द्वारा कुछ ऐसी वीडियोस को रिलीस किया गया चिन में हमें एक उडन तश्त्री जैसा कुछ दिखाई दे रहा है और इसी के साथ अगले महीने पेंटगन एक रिपोर्ट को पबलिश करने वाला है ऐसा क्या हुआ जो यूएफो की एक्जिस्टेंस को खारिज करने वाले देश ने ऐसी वीडियोस को ऐसे ही रिलीस कर दिया और क्या होगा उस रिपोर्ट में क्या अमेरिका अब एलियन से डरने लगा है और पेंटगन ने क्या कहा है इन वीडियोज और रिपोर्ट के बारे में आईए जानते हैं इस वीडियो में दोस्तो इस कहानी की शुरुआत होती है सन 1947 में होए रोजवेल इंसिडेंट से इस घटना के दोरान अमेरिका में एक यूएफो धुर्गटना ग्रस्त हो गया था देखे जाने पर उस यूएफो के मलवे को रबर स्ट्रिप्स, टेन फॉयल, पेपर और स्टिक से बने एक चमकदार मलवे के रूप में बताया गया हालांकि अमरीकी सेना ने मलवे को बरामत किया और कहा कि यह मलवा वैदर बैलून का था उस दिन वास्तम में क्या दुरगटना ग्रस्त हुआ इस पर कई कॉंस्पिरेसी ठ्यूरीज हैं कई विशेशग्यों ने इस पर किताब लिखे है और एरिया 51 को सीक्रेट बेस बताया जहां अमेरीकी सरकार उस UFO क्रेश में बचे एलियन्स को बंद रखे हुए है दोस्तों समय इस घटना पर कई न्यूज आर्टिकल भी लिखे गए थे लेकिन जिसे अमेरीकी सरकार ने पूरी तरह से ही खारिज कर दिया था तशको से एलियन के UFO से जुड़ी खबरें, तस्वीरें, विडियोज हमारे सामने आती रही है लेकिन अमेरीका हमेशा से ही इने गलत ठहराता आया है दोस्तो ये सोचने वाली बात है कि पेंटगन अभी ही क्यों इन वीडियोज और UFO रिपोर्ट्स को क्यों जारी कर रहा है दोस्तो इसकी शुरुआत होती है 2017 में एक लीग्ड नीवी वीडियो से जैसे ओनलाइन सोचल मीडिया में अफवाहों की बाड़ आ गई थी इस फोटेज में हम अजीब दिखने वाले विमानों की एक समू को अजीब मैन्योवर करती हुई देख सकते है और जिसे देखकर नीवी पाइलर्ट्स भी काफी जादा हैरान रह गई थे इसके बाद एप्रेल 2020 में पेंटगल ने अफिशली अन एडेंटिफाइड एरियल फिनोमिना की तीन विडियोस रिलीज किये जिने नीवी पाइलर्ट्स द्वारा कैप्चर क्या गया था पेंटगल के ऐसे विडियोस को रिलीज करने ने इस और इशारा किया कि ये विडियो पूरी तरह से सही हैं लेकिन जिससे हम यह नहीं जान सकते कि यह क्राफ्ट्स क्या थे यह इने क्या माना जाना चाहिए इंटेलिजेंस अथ्राइजेशन एक्ट फॉर फिशल इयर 2021 में एक शंशोधन किया गया जिसमें यूएपीस की थ्रूआउट इंवेस्टिकेशन का ओडर दिया गया देसंबर 2020 में सरकार ने इंटेलिजेंस अथ्राइजेशन एक्ट लॉ बनाया और यूएपीस पर एक अंक्लासफाइड रिपोर्ट को 2021 में पब्लिश करनी का ओडर दिया दोस्तो ये एक्ट मेमोथ एप्रोप्रियेशन बेल का एक हिस्सा था जिसमें कोविड-19 से एकोनोमिकली फालाउट वाले लोगों के लिए फाइनेंशल एड चेक्स भी शामिल थी दोस्तो इस रिपोर्ट को जून में पब्लिश किया जाना है इसे डायरेक्टर ओफ नेशनल इंटेलिजेंस और सेक्टरी ओफ डिफेंस द्वारा कमपाइल किया जाएगा और इसमें वो सब बताया जाएगा जो अमेरिकी सेना को इन घटनाओं के बारे में पता है दोस्तो इस रिपोर्ट का आना कुछ लोगों के लिए सपनी के पूरे होने के जैसा है इन में से एक है जेर्मी कॉर्बेल चोकि पीशे से एक फिल्मेकर हैं और जिनोंने 2019 में यूएस नीवी द्वारा सेन डियागो के कोस्ट में कैप्चरड फूटेज को शेयर किया था जेर्मी कॉर्बेल द्वारा शेयर की गई इस फूटेज को डिपार्टमेंट आफ डिफेंस ने कन्फरम करके कहा कि इस वीडियो को मिल्टरी द्वारा ही रिकॉर्ड किया गया था जेर्मी कॉर्बेल का इस रिपोर्ट के बारे में कहना है कि मैं एक आप्टिमिस्ट हूँ इसलिए मेरा मानना है कि हमें इसके बारे में ज्यादा कन्फरमिशन मिलनी चाहिए कि हमारी प्रित्वे पर मौचूद यूएफोस के बरे में मिल्ट्री क्या जानती है आए दोस्तों अब जानते हैं इस रिपोर्ट में क्या कुछ होने वाला है नैशनल इंटेलिजेंस के पूरव निर्देशक जॉन रेटक्लिफ ने इस साल की शुरुआत में फॉक्स न्यूस के साथ हाई प्रोफाइल इंटर्व्यू में कहा था कि इस रिपोर्ट में difficult to explain साइटिंग के बारे में जानकारी होगे यानि कि ऐसी घटनाए जिने हम explain नहीं कर सकते अपने इसे इंटर्व्यू के दोरान जॉन रेटक्लिफ कहते हैं कि हम उन वस्तों के बारे में बात कर रहे हैं जिने नौ सेना या वायू सेना के पाइलर्ट स्वारा देखा गया है या जिने satellite imagery दोरा पिक क्या गया है जो सपष्ट रूपसे उन action को कर रहे थे जिने समझना मुश्किल है ऐसी गतिविदियां जिने दोराना मुश्किल है और जिने करने के लिए हमारे पास technology नहीं है Department of Defense ने जुलाई 2019 में ली गई UAPS की कई तस्वीरों और वीडियो की authenticity की भी पुष्टी की Defense Department की एक spokeswoman ने April 2021 में इस बात की पुष्टी की कि Triangle Shaped Flying Object की footage रियल है और जिसे नौ सेना के पालेट्स द्वारा record क्या गया था उन्होंने इसके बाद कहा कि Department यह नहीं बता सकता कि वो अबजेक्ट क्या थे एस सब के बावजूद अभी भी एस पुष्ट नहीं है कि क्या रिपोर्ट में वेब footage भी शामिल होंगे चिने लोग पहले देख चुके हैं या वे इनमें नए वीडियो उसको release करेंगे सारा स्कोल्स जो कि पेशे से एक जर्नलिस्ट हैं और UFO Culture Book They Are Already Here की अधर भी हैं उनका इसके बारे में कहना है कि सरकार अभी इस सब को cover करके रखना चाहती है इसलिए मुझे नई लगता कि हमें इस बात का अंदाजा है कि इस report में क्या होगा उनका कहना है कि यह बहुत अच्छा होगा यदि हमें उनके पास से कुछ और तस्वीरे और वीडियो देखनी को मिल जाएं दोस्तों अब आईए बात करते हैं कि यह report हमें किस तरह से effect कर सकते है जब Pentagon ने UAPs के footage जारी किये तुनोंने accept किया कि वे वीडियो में देखे गए फिमानों दोरा किये गए manuvers को explain नहीं कर सकते इसलिए यह मानना कि report इस बात की पुष्टी नहीं करेगी कि UAPs वास्तम में alien spaceship हैं या किसी परकार की foreign technology काफी हद तक हमारे लिए सही रहेगा सारा स्कॉल्स का कहना है कि मुझे लगता है कि अंत में साबसे खास बात यह है कि यह है एक unclassified government report है और जिसे कोई भी पढ़ पाएगा लेकिन सारा का मानना है कि report अभी भी एक purpose को पूरा कर सकते है क्योंकि यह अपनी तरह की पहली report होगी यह यह पता लगाने के लिए base त्यार करेगी कि जारी की गई जानकारी के साथ क्या करना है और यह भविश्य में मिलने वाली जानकारी को systemize करने का एक तरीका परदान करेगी तोस्तों क्या यह report aliens की confirmation करेगी तो इसका आसान जबाव है नहीं अमरीकी सरकार के और से अपनाई गई भाशा ने इस बात पर जोर दिया है कि वैं खुद नहीं जानते कि यह उड़ने वाली वस्तुएं क्या है कोरबल का कहना है कि आपको हमारी सेना से एक transparent और honest response मिला है कि वैं नहीं जानते कि यह क्या है कोरबल कहते हैं कि मैं यह नहीं कह रहा कि वैं aliens है मैंने कभी अपने जीवन में एक बार भी नहीं कहा मैं जो कह रहा हूँ वो ये है कि ये अज्यात है और हमें जानने का अधिकार है जानने की जरूरत है और सुरक्षा के दृष्टिकों से राष्ट सुरक्षा के दृष्टिकों से साथ ही साथ हमारे भ्रहमांड में हमारी मनुष्य जाती की जगा को समझने के लिए उन्होंने आगे कहा अब क्या वे एलियन्स हो सकते हैं जरूर हलांकि एलियन इंथूजियस्ट सरकार दवारा यूएपीज के फूटेज की पुष्टी करने पर खुशी मना रहे हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वे मान रहे हैं कि ये एलियन्स स्पेशिप हैं इसके बजाए सरकार की मुख्य चिंता ये है कि इनसे हमें किसी परकार का खत्रा है या नहीं स्कोल्स कहती हैं कि शायद इस रिपोर्ट में इस बात पर ध्यान दिया जाएगा कि क्या यूएपीज एक राष्टिय सुरक्षा खत्रा पैदा कर सकते हैं चोकि बहुत ही बेसिक सी बात है जहां जादातर लोग इस रिपोर्ट को इलियन स्पेशिप से जुड़ा सोच रहे हैं वहीं हो सकता है कि ये रिपोर्ट केवल अनाडेंटिफाइड एरियल फिनॉमिना से जुड़ा हो और उनसे जुड़े खत्रों के बारे में इसमें डिसकस किया गया हो लेकिन दोस्तों सबसे वड़ा सवाल तो ये है कि आखिर क्यों अमेरिका ने अभी इन वीडियोज और रिपोर्ट को पब्लिश करने का फैसला किया क्या अमेरिका एलियन से डर रहा है या ये स्पेशिप एलियनस ना होकर कुछ औरी फिनॉमिना हो ये तो हमें आने वाला समय ही बताएगा आपका क्या मानना है अमेरिका के इस तरह के बिहेव करने के बारे में हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएए दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शियर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बैल नोटिफकेशन आउन जरूर कर लें ताकि नए वीडियो की नोटिफकेशन अपलोड होते ही मिल जाए थेंक यू फॉर वाचिंग दोस्तो इस वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद